हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट आज ये हमारा जो algebraic expressions का multiplication का दूसरा पार्ट है, इसमें हम multiplication में देखेंगे multiplications of monomial by या binomial terms, है ना, एक पद का गुणा दो पद से, है ना। तो चलिए देखते हैं कोई एग्जांपल लेके इसको समझते हैं। जिस स्टूडेंट ने हमारा monomial टू monomial का multiplication नहीं देखा है, video में डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे multiply three x square y by four x plus two y, ठीक है। तो ये हमारा सिंगल टर्म है, इसको बोला जाएगा monomial, और ये हमारे देखो बीच में प्लस आया है तो एक टर्म और दो टर्म, ये हमारा binomial. binomial में कितने टर्म होते हैं? दो टर्म, और monomial में कितने टर्म होते हैं? एक टर्म। तो यहाँ पर हमें एक टर्म का दो टर्म से multiplication कराना है। सॉल्यूशन, तो देखो यहाँ पर है थ्री एक्स स्क्वायर वाई को मल्टीप्लाई कराना है four x plus two y. अब इसको कैसे राइट करेंगे, ध्यान से देखना। ये वाला पूरा टर्म पहले इससे मल्टीप्लाई होगा, किससे? इससे, फोर एक्स से। तो यहाँ पे राइट करेंगे three x square y into four x, ठीक है। फिर प्लस साइन लगा देंगे, फिर ये वाला पूरा टर्म इससे मल्टीप्लाई होगा, यानी कि three x square y into two y, okay. अब इतना जब आपने कर लिया तब क्या होगा, मैंने पिछले video में बताया, सबसे पहले आपको नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई कराना है विद साइन, कोफिशिएंट को कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कराना है उनके साइन के साथ। तो जैसे यहाँ पर क्या है कि three into four, sign plus है तो साइन लिखने की जरूरत नहीं है, three into four, x square into x square into y, ठीक है। अभी यहाँ पर प्लस आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर थ्री इंटू टू है तो थ्री इंटू टू मल्टीप्लाई करेंगे, फिर यहाँ पर है एक्स स्क्वायर, फिर यहाँ पर है वाई इंटू वाई, ठीक है। तो अभी क्या होगा, थ्री फोर जा twelve, x raise to the power two, x raise to the power one, x raise to the power three, power add हो जाते हैं तो टू प्लस वन थ्री, फिर आ जाएगा यहाँ पर वाई प्लस थ्री टू जा सिक्स, एक्स के पावर टू है तो ये यही रहेगा, और एक्स के वाई के पावर वन प्लस वाई के पावर वन, पावर ऐड होते हैं तो वाई स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हमारा इसका आंसर होगा, ठीक है। इसको राइट डाउन कर लें video को पॉज करके। चलिए एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं हम इसमें, ठीक है। तो इसमें हम एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं।
Multiply two x square by seven z square plus four x y, ठीक है। यहाँ पे क्या कराना है हमको, टू एक्स स्क्वायर को seven z square plus four x y में मल्टीप्लाई कराना है। तो यहाँ पर देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या आएगा। हम इसको ऐसे राइट करेंगे, two x square into seven z square plus four x y. अब क्या होगा, ये वाला टर्म सबसे पहले इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, यानी कि two x square into seven z square plus, sign plus का है तो प्लस ही आएगा। फिर इस टू एक्स स्क्वायर को यहाँ पे मल्टीप्लाई कराएँगे, two x square into four x y. अब आप ध्यान से देखना इस नंबर को, देखो इसमें क्या क्या था, हमने काफ़ी डिटेल में किया था ब्रैकेट और ब्रैकेट लगा करके, क्योंकि ये पहला क्वेश्चन था। अब हमें थोड़ा जल्दी करना है क्योंकि हमें पता है कि ये इसके साथ आएगा, तो ऐसे कर लेंगे, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, टू सेवन जा fourteen, x square into z square plus two four जा एट, एक्स स्क्वायर और एक्स के पावर वन, तो एक्स के पावर कितना हो जाएगा थ्री इंटू वाई। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। तो आप इन दोनों को राइट डाउन कर लीजिए, फिर हम बढ़ते हैं कुछ माइनस वाले टर्म लेके। video पास करके आप राइट डाउन कर लेना, इसको हम हटा देते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे multiply seven x y by two x z square plus four x y. अब यहाँ पर मैं माइनस साइन ले लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने पिछली बार दोनों को प्लस प्लस करके बताया था, तो इस बार मैं यहाँ पर माइनस ले लेता हूँ और देखते हैं कि इसमें क्या क्या चेंजेज आएँगे। सोल्यूशन, सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको ऐसे राइट कर लेना है, seven sorry minus seven x y into two x z square plus four x y. अब देखो आपने देखो माइनस साइन यहाँ पर है और यहाँ पर प्लस साइन है, तो माइनस इंटू प्लस क्या आ जाएगा, माइनस सेवन टू जा कितना आ जाएगा फोर्टीन, X into x x square, y अकेला है तो वाई और जेड स्क्वायर। फिर जब हम यहाँ पे पहुँचेंगे तो इसका साइन माइनस है और इसका साइन प्लस है, तो माइनस इंटू प्लस क्या आ जाएगा, माइनस सेवन फोर ज़ा twenty eight, x into x x square और y into y y square. तो इस प्रकार से हमने देखा कि अगर एक साइन माइनस है और ब्रैकेट के अंदर दोनों साइन प्लस है तो हमारा आंसर किसमें आ जाएगा, माइनस में आ जाएगा। तो ये इसका आंसर हुआ। आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। हम कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। तो इस बार मैं यहाँ का साइन प्लस करके इधर का साइन माइनस करता हूँ। Multiply seven x y by two x z square minus four x y. मैंने कुछ चेंज नहीं किया, केवल साइन चेंज कर दिया है। ठीक है, मैंने यहाँ पर क्या चेंज कर दिया है, साइन को चेंज कर दिया है। तो इसका multiplication देखते हैं, सॉल्यूशन। अभी यहाँ पर हमको राइट करना है seven x y into two x z square minus four x y. ठीक है, इसको हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं। तो अभी देखो यहाँ पर क्या आने वाला है। इस नंबर को आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई कीजिए, यानी कि कोफिशिएंट को कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करेंगे। इसका भी साइन प्लस है, इसका भी साइन प्लस है, तो प्लस ही आएगा। टू सेवन जा फोर्टीन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा फोर्टीन। एक्स इंटू एक्स कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर, और वाई यहाँ पर आ जाएगा, जेड स्क्वायर आ जाएगा। अब यहाँ पर जब आएँगे तो ये प्लस है और ये माइनस है, सबसे पहले माइनस हो जाएगा, क्यों, अपोजिट साइन का multiplication माइनस होता है। सेवन फोर जा twenty eight, x into x x square, y into y y square. तो आपने क्या देखा कि केवल इसका साइन माइनस हो गया। ठीक है, तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए, मैं इधर और समझाता हूं। इस बार जैसे यहां पर हमने क्या लिया, यहां पर माइनस साइन लिया है, इस बार हम यहां पर माइनस साइन लेंगे और ये वाला साइन प्लस लेंगे। Example, multiply two x z square by minus, यहां पर रेट कर देता हूं, minus two x z square plus four x y. तो ये हमें मल्टीप्लाई करना है इस बार। तो क्या देखोगे आप, solution two x z square multiply minus two x z square plus four x y. ठीक है, तो अभी क्या होने वाला है यहाँ पर, ये जो टू एक्स जेड स्क्वायर है ये प्लस साइन के साथ है और ये माइनस साइन के साथ है। तो सबसे पहले जब साइन मल्टीप्लाई होगा तो प्लस इंटू माइनस क्या हो जाएगा? माइनस। साइन क्या हो जाएगा? प्लस इंटू माइनस माइनस। ये जो कोफिशियंट है इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू जा फोर हो जाएगा। कितना हो जाएगा? Four. X into x x square, z square into z square कितना हो जाएगा? Z raise to the power four. ध्यान रखना multiplication में क्या होता है कि पावर ऐड हो जाते हैं, ठीक है, पावर मल्टीप्लाई नहीं होते, पावर ऐड हो जाते हैं। कैसे? जैसे यहाँ पर अगर जेड के पावर टू है और जेड के पावर टू है तो टू प्लस टू कितना होता है? फोर। तो यहाँ पे कितना आ गया? Z raise to the power four. अब जब हम आगे बढ़ेंगे इसकी तरफ तो इसका साइन प्लस है और इसका भी साइन प्लस है, तो प्लस इंटू प्लस प्लस आ जाएगा। टू फोर जा एट, कितना आ जाएगा? टू फोर जा eight. X into x x square, और वाई यहाँ पर है नहीं तो वाई आ जाएगा और जेड स्क्वायर, ठीक है। तो ये इसका जो हमारा क्वेश्चन का multiplication होगा, तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। फिर और कुछ एग्जाम्पल देखते हैं यहाँ पे। एक एग्जाम्पल और लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, जिसमें सभी साइन माइनस हो। जैसे यहाँ पर भी माइनस हो, यहाँ पर भी माइनस हो, यहाँ पर भी माइनस हो। Multiply minus three x by minus four x y minus seven x z, ठीक है। यहाँ पर क्या किया है हमने, ऐसा एक्सप्रेशन लिया है जिसमें यहाँ पर भी माइनस हो, यहाँ पर भी माइनस हो और यहाँ पर भी माइनस हो, तो उसका मल्टीप्लाई कैसे करेंगे? तो आप देखते हैं सॉल्यूशन। यहाँ पे राइट कर लेंगे minus three x under bracket minus four x y minus seven x z. अभी देखो ये माइनस साइन है और ये माइनस साइन है, तो माइनस इंटू माइनस क्या होगा? प्लस थ्री फोर जा ट्वेल्व, एक्स का एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर, वाई यहाँ पर है नहीं, केवल यहाँ पर है तो वाई का वाई ही रहेगा। अभी यहाँ पर जब मल्टीप्लाई होगा इसमें, किसमें? इसमें, तो यहाँ पर कौन सा साइन है? माइनस, और यहाँ पर कौन सा साइन है? माइनस। तो माइनस इंटू माइनस मल्टीप्लाई होकर क्या बनेगा? प्लस थ्री सेवन जा twenty one, x into x x square और इंटू जेड। अब पहले टर्म में हम प्लस लिखते नहीं हैं, तो आपने क्या देखा कि जब सबका साइन प्लस है और जब सबका साइन माइनस है तो multiplication में प्लस ही साइन आ रहा है, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा। आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ कि इस video में आप लोगों को सीखने को मिला होगा। अगर ये video हेल्पफुल लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसका जो थर्ड पार्ट है multiplication of monomial by trinomial, देखना ना भूलें, ठीक है। इस video में मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां पे जाकर के देख सकते हैं। तो थैंक यू क्लास।